हर हर महादेब दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टुथ चीवन का सत्य में दोस्तों, भगवान शीब को प्रसंद करने के लिए शीवलिंग पर अनेकों परकार की चीजे चड़ाई जाती है मानेता है कि शीवलिंग पर जो भी श्रधा से अर्पित किया जाता है उसका फल अवश्य मिलता है तो आज हम आपको बताएंगे शीवलिंग पर कौन सी वे 5 चीजे हैं जिसे चड़ाने से घर में सुख सम्रीदी आती है इसे जानने के लिए हमारी वीडियो को आंतक जरूर देखें वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कोमेंट वोक्स में हर हर महादेब लिखना ना भूले तो आईए वीडियो शुरू करते हैं हिंदू धरम में शिवलिंग पूजा का बहुत महत्व है पूजा के दोरान शिवलिंग पर दूद, दही, शेहद, पुष, धतूरा, बेलपत्तर, आदिक के चीजे चड़ाई जाती है इन्ही में से एक है शीवा मुठी जिसमें पांच अनाज आते हैं शिवलिंग पर जिसे अर्पित करने का खास भीदी बिधान है तो आईए जानते हैं कि वे कौन से पांच तरह के अनाज है जिन्हें शिवलिंग पर चड़ाना चाहिए तो सबसे पहले आते हैं अक्षत शिवलिंग पर चावल चड़ाना बहुत शुब माना जाता है चावल चड़ाने से धन से जुड़ी समस्याईं दूर होती है चावल चड़ाने से आर्थिक सिथी सुधरने लगती है ध्यान रहे कि चावल के दाने साबुत हो तूटे नहीं होने चाहिए दूसरा आता है हमारे पास अरहर की दाल शिब जी को एक मुठी अरहर चड़ाने से सुख मिलते हैं जीवन में सम्रिद्धी और संपन्ता का बास होता है पीली अरहर चड़ाने से बुद्ध ग्रह भी मजबूत होते हैं और नोकरी में सफलता मिलती है उसके बाद काले तिल, शिवलिंग पर काले तिल चड़ाना लाबकारी माना जाता है काले तिल चड़ाने से पितर दोष शांत होता है काले तिल चड़ाने से पितरों का आशिरवाद मिलता है राहो का दुश परभाब भी घर से खतम होने लगता है शिवलिंग पर गेहू चड़ाने से संसारिक सुख मिलते हैं मा अनपूर्ना का बास घर में बना रहता है इसके अलावा संतान सुख की प्राप्ती होती है शिवलिंग पर गेहू चड़ाने से विवाक की बादा दूर होती है बिवाहिक दमपती को शिवलिंग पर गेहूं जरूर चड़ाना चाहिए शिवलिंग पर मूंगदाल चड़ाने से नकारात्मक उर्जा नश्ट होती है किसी भी काम में आ रही बाधाएं दूर होने लग जाती है काम सफलता के साथ पूरा होता है उसका ला मिलता है आप भी भगवान शिव को प्रसंद करने और उनकी क्रिपा पाने के लिए शिवलिंग पर शिवा मुठी जाने की पांच तरह के अनाज अर्पित कर सकते हैं तो ये थे पांच परकार के अनाज जिसे शिवलिंग पर चड़ाने से सुक समरीती घर में आती है हर हर महादेव